नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जब बात आती है मोटो ब्लॉगिंग की या ब्लॉगिंग की, तो दोस्तों सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ होती है हमारे लिए एक action camera होती है। अब action camera दोस्तों जैसा कि आपको पता है एक हाईली प्राइस में आता है। दोस्तों अगर आप gopro लेने जाओगे तो पच्चीस से तीस हज़ार या पैंतीस हज़ार रुपये तक आपको खर्च करने पड़ जाएंगे। उससे नीचे अगर आप ले लेने जाएंगे डी जे आई का ओस्मो, तो उसके लिए भी आपको बीस से इक्कीस हज़ार रुपये खर्च करने पड़ जाएंगे। तो दोस्तों बहुत सारे लोगों के कमेंट रहते हैं, क्वेरीज रहती है कि यार कम बजट में एक अच्छा action camera हमें कहाँ से मिलेगा और वो action camera कौन सा होने वाला है। दोस्तों मैं बता दूं कि लो बजट वाले जो भी आप action camera देखते हो उनकी जो क्वालिटी है बहुत गिरी हुई क्वालिटी होती है, ठीक है। आपके फ़ोटोज़ और वीडियो उसमें एक अच्छी रेजोल्यूशन वाले नहीं मिल पाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अभी करंट टाइम में बहुत अच्छे अच्छे कैमरे लॉन्च हो रहे हैं जो एक मिनिमम प्राइस में आपको एक हाई वैल्यू वाली वीडियो फुटेज दे सकते हैं, अच्छा रेजोल्यूशन रहेगा उसका और बेस्ट क्वालिटी रहेगी, ठीक है। तो दोस्तों आज हम एक ऐसे ही कैमरे के बारे में आपको बताने वाले हैं जो अगर आप सेकेंडरी तौर पर यूज, मतलब अगर आप अल्टरनेट बोलोगे gopro का, तो मैं आपको कहूँगा कि एक बेस्ट प्राइस में अगर आप एक शुरुआत करने चाहते हो, बिगिनर हो, ठीक है, तो अगर आप ब्लॉगिंग करना चाहते हो तो उसके लिए आप अपने फ़ोन को भी यूज कर सकते हो, नो डाउट, ठीक है। लेकिन अगर आप मोटो ब्लॉगिंग करना चाहते हो तो उसके लिए आपको action camera तो चाहिए ही चाहिए। तो दोस्तों action camera के लिए आपके लिए ऑप्शन क्या है यहाँ पर, ठीक है। अगर आप खर्च नहीं करना चाहते हो और शुरुआत है आपकी, तो पच्चीस से तीस हज़ार रुपये अगर खर्च करना वैसे तो मूर्खता होगी। एक बार आप अगर जिस जो चीज़ चाहते हो उसमें सक्सेसफुल हो जाओ तो फिर आप gopro ले लो, कुछ भी ले लो, वो उसमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन शुरुआत में इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर देना और अगर आप उस चीज़ में सक्सेसफुल ना हो पाओ तो फिर ज़्यादा दुख होता है। तो इसके लिए एक सेकंड ऑप्शन मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ। बेस्ट क्वालिटी आपको यहाँ से मिल जाएगी इस कैमरे के थ्रू, और ये मिनिमम आपको दस हज़ार रुपये अंडर आपको दस हज़ार रुपये में आपको मिलने वाला है, ठीक है। अभी अभी लॉन्च हुआ है एप्लीकेशन, और जो भी अब तक इसके रिव्यू देखे हैं मैंने या जो भी देखा है इस एप्लीकेशन की जो टेस्ट और रिव्यू अनबॉक्सिंग, तो उसके हिसाब से ये जो कैमरा है मुझे बेस्ट लगा, ठीक है। दो कैमरे हैं जो मुझे बेस्ट लगे, ये आपको अवेलेबल हो जाएगा फ्लिपकार्ट और अमेज़न पे। लेकिन जो दूसरा कैमरा है ये है फिट स्पार्क का ईगल I nine, ठीक है, और दूसरा कैमरा है कैसॉन का सी सिक्स ऐसे कुछ करके है, लेकिन वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। अब मैं बता दूं जो भी चीज़, ये तो नया नया लॉन्च हुआ है और मुझे उम्मीद है कि दो से तीन महीने में ये भी अवेलेबल नहीं रहेगा, इसका स्टॉक भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। फिर कंपनी दोबारा से बनाएगी, फिर आपको बेच पाएगी। तो अगर आप अभी इसे परचेस कर लोगे तो अभी आपको फ्लिपकार्ट और अमेजोन पर मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप इजीली परचेस कर सकते हो। जो भी अब मैं आपको अपना बताऊं कि यहाँ पर जो भी मैंने यहाँ पर रिव्यू देखी, देखिए अब यहाँ पर एक action camera में हम देखते क्या हैं, ठीक है। तो एक तो यहाँ पर वो अच्छी खासी मेमोरी को सपोर्ट करता हो, ठीक है। तो यहाँ पर एक सौ अट्ठाईस जी बी तक आप डाल सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फोर के हो, फोर के है, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हो अल्ट्रा एच डी एक सौ सत्तर डिग्री वाइड एंगल लेंस, ठीक है। तो समझ सकते हो एक सौ सत्तर डिग्री वाइड एंगल लेंस इसमें, ठीक है। छः एक्सेस और स्टेबलाइजेशन है, ई I S है, ठीक है। तो इसमें आप ई एस I मतलब स्टेबलाइजेशन ऑटो हो जाता है, इसमें ऑन ऑफ कर सकते हो, और स्टेबलाइजेशन भी बहुत अच्छी है इस कैमरे की, ठीक है। और सबसे अच्छी चीज़, अगर आप दूसरा कोई कैमरा लेने जाते हो तो आप उसमें एक डोंगल लगाना पड़ता है आपको, जब भी आप उसमें माइक लगा सकते हो। लेकिन इसमें दोस्तों आपको two point five M M का एक्सटर्नल माइक बिल्कुल सपोर्ट कर सकते हो और यहीं पर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो एक चीज़ तो ये हो गई, ठीक है। बाकी आप जो भी रिव्यू देखोगे ना यूट्यूब पे, तो ये मुझे लगा कि ये बेस्ट है अभी के हिसाब से, इस कॉस्ट में, मतलब दस हज़ार की रेंज में ये कैमरा है जो वो बेस्ट है। और मैं अभी बहुत जल्द इसे परचेस करने वाला हूँ। अभी थोड़ी सी दिक्कत है पैसे की, तो यहाँ पर मैं परचेस नहीं करूँगा, लेकिन बहुत ही जल्द इस कैमरे को मैं परचेस करने वाला हूँ। आपको अनबॉक्सिंग, रिव्यू सब कुछ दूंगा और टेस्ट करके भी दिखाऊंगा इसके सब तरीके से कि कैसा है ये कैमरा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मैं जल्दी वीडियो लेके आऊँगा जैसे ही मैं परचेस करता हूँ तो, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो एक action camera लेने की, तो मैं कहूँगा कि ये दस हज़ार की रेंज में, यानी कि नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में ये बेस्ट आपके लिए action camera हो सकता है, तो आप इसे परचेस कर सकते हो। और मैंने इसकी लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्योंकि अगर आप मेरी लिंक से परचेस करने, देखिए आपको कैमरा तो परचेस करना ही है, आप चाहे डायरेक्ट करोगे तो आपको भी उतने का ही पड़ने वाला है, और आप मेरी लिंक से करोगे तो थोड़ा सा बेनिफिट मुझे मिल जाएगा, और मैं जो सोच रहा हूँ कि पैसे जमा करने की, तो वो थोड़ी जल्दी हो जाएंगे मेरे, तो इतना थोड़ा सपोर्ट कर देना। आप अगर इस को कैमरे को परचेस करना चाहते हो तो मेरी लिंक से जाना, तो थोड़ा सा बेनिफिट हो जाएगा और मैं जल्दी इसे परचेस भी कर पाऊँगा और आपके लिए रिव्यू, अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग के जो सारे वीडियो हैं वो भी आपको प्रोवाइड करा दूंगा बेस्ट क्वालिटी में। मतलब सब कुछ यहाँ पर आपको बताऊंगा खोल के कि कैमरा कैमरा कैसा है, ठीक है। जो अंदर की चीज़ें लोग बताते भी नहीं, वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, मतलब जो भी ओवरऑल अभी तक मैंने देखा तो यहाँ पर मुझे बेस्ट लगा ये कैमरा। जो भी इसकी डिस्क्रिप्शन है, सबसे ज़्यादा जो हमें ज़रूरत होती है एक वाइड एंगल लेंस होना चाहिए उसमें, और एक्सटर्नल माइक को सपोर्ट करना चाहिए, तो ये सपोर्ट करता है। और फीचर्स भी इसके आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो, तो काफ़ी अच्छे हैं। और साथ साथ में इसमें एक स्मार्ट वॉच मिलती है जिसके थ्रू आप यहाँ पर इस कैमरे को ऑन ऑफ कर सकते हो, यानी कि वहीं से कंट्रोल कर सकते हो। आपके हाथ में वो बैंड की तरह पहननी है आपको, बस वॉच की तरह, ठीक है। यहाँ पर और काफ़ी सारी आपको एसेसरीज भी मिल जाती है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट की जो Image है वो यहाँ पर आपको मिल जाती है। और देखिए और यहाँ पर विंड नॉइस रिडक्शन का भी ऑप्शन है। आपको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है नॉइज़ की, तो यहाँ पर नॉइस रिडक्शन का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है इस कैमरे में। अब यहाँ पर दोस्तों इस बॉक्स में आपको जब इसे परचेज़ करो तो आपको यहाँ पर क्या क्या मिलने वाला है। यहाँ पर आपको एक कैमरा मिल जाएगा, एक रिमोट मिल जाएगा, यूजर मैनुअल मिल जाएगी, यू एस बी चार्जर मिल जाएगा और अट्ठारह एसेसरीज मतलब माउंट वगैरह और जो भी है Tripod वगैरह छोटा सा, वो भी आपको अट्ठारह एसेसरीज ऐसी मिल जाएंगी। एक बैटरी इसमें डल के आएगी, मतलब दो बैटरी आपको इस कैमरे के लिए मिल जाती है। तो काफ़ी अच्छा बैकअप भी दे देगा आपको ये कैमरा। तो आप ओवरऑल काफ़ी अच्छे रिव्यू हैं और जो भी मैं देखा और मैं तो इसे परचेज़ करने वाला हूं। अगर आप भी एक आ, कम बजट में एक action camera परचेज करना चाहते हो तो आप इस कैमरे को ले सकते हो। और बाकी मैं आपको आगे सब कुछ डिटेल में जानकारी दे दूंगा, सब कुछ यहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा इस चैनल पर, तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, अगर आप इच्छुक हैं परचेज़ करने के तो आप परचेज़ कर सकते हो। धन्यवाद।